हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल स्टॉक एक्सपर्ट्स में। आज हम बात करने वाले हैं yes bank के शेयर के बारे में। दोस्तों, एक टाइम था जब ये yes bank का शेयर निफ्टी 50 के लिस्ट में आता था और 3 डिजिट्स में खेलता था, बट इनकी कुछ मैनेजमेंट लॉसेस के वजह से और एनपीए के वजह से ये काफ़ी लो जा चुका है। फिलहाल yes bank market में काफ़ी चर्चे में चल रहा है और इसको लेके मार्केट में काफ़ी बड़ी खबरें आती रही हैं। खैर, इसका एक हाई पॉइंट है कि इसको आरबीआई ने खुद सर्वाइव करने की कोशिश की थी, खुद इसको रिवाइव करने की कोशिश की थी और इसके सारे कंट्रोल अपने अंडर ले लिए थे एक टाइम पे, ताकि ये बैंक डूब ना जाए। इसी के लिए yes bank अभी भी मार्केट में चल रहा है और कैपिटलाइजेशन फिलहाल 35,327 करोड़ के आसपास है। Yes bank last 52 week से 5.65 INR और हाईएस्ट पे 92.45 पे है। रिसेंटली yes bank ने FPO के जरिए 15,000 करोड़ रुपीस कलेक्ट किए थे ताकि वो अपने को सर्वाइव कर सके और अपने इस मार्केट कंपटीशन में आ सके। इन दिनों yes bank market में काफ़ी चर्चे में चल रहा है और इसका रीजन मार्केट में काफ़ी जो बड़ी खबरें आ रही हैं yes bank को लेके वो है। खैर, आज की video में हम आपको बताएंगे कि yes bank को लेके ये जो बड़ी खबरें हैं ये क्या है और yes bank आगे कैसा परफॉर्म करेगा, इन स्टॉक ये कैसा परफॉर्म करेगा और क्या आपको इनमें निवेश करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। दोस्तों, फ्राइडे को जो yes bank का थर्ड अपर सर्किट था वो थोड़े टाइम के लिए टूट गया था, जिसकी वजह से यहाँ पे करोड़ में ट्रेडिंग हुई, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। बट इसका रीज़न ये था कि अदानी ग्रुप ने 202 करोड़ के शेयर yes bank के बेच दिए थे, जिसकी वजह से एक यहाँ पे एक हमें अपर सर्किट देखने को लगा जो इसका, बट कुछ टाइम बाद ये वापस से रिवाइव कर गया और अपनी जगह पे आ गया। मार्केट बंद होते होते ये अपनी जगह पे आ गया। दोस्तों, अगली बड़ी खबर जो निकल के आई मार्केट से वो थी कि LIC ने अपने स्टेक yes bank में बढ़ाए। LIC के 0.5 के आसपास स्टेक थे, जिसको बढ़ा के LIC ने अप टू 5% कर दिया, जिसकी वजह से मार्केट में एक ऐसी भी चर्चा निकली कि yes bank के शेयर बढ़ सकते हैं। उसके बाद जो दूसरी तीसरी खबर आती है yes bank को लेके वो था कि अनिल अंबानी की कंपनी के जो कुछ हेडक्वार्टर्स थे जिसको yes bank ने एक्वायर किया, जिसकी वजह से yes bank ने थोड़ा बहुत जो अपना NPA था, नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स थे, उनको रिवाइव करने की कोशिश की। अगली जो आखिरी बड़ी खबर है, जो कि बहुत ही अच्छी बड़ी खबर yes bank को लेके आई, वो थी मूडीज़ की रेटिंग। मूडीज़ की रेटिंग को बढ़ा दिया गया। yes bank को लेके मूडीज़ ने yes bank की रेटिंग बढ़ाई, जिसकी वजह से yes bank में बहुत ही अच्छे स्कोप हमें देखने को मिल सकते हैं इन फ्यूचर, अगर आप इनमें invest करते हैं तो। खैर, ये हमारी अपनी राय है, हम तो इनमें invest कर सकते हैं, हम इसे आपको invest करने को भी नहीं बोल रहे हैं ना आप करिए।
आप पहले इसके बारे में जान लीजिए और share market में invest करना वैसे भी रिस्की होता है। अगर आपको invest करना है तो पहले आप इसके बारे में पूरी खबरें लीजिए, पूरा एनालिसिस कीजिए, फिर उसके बाद ही आप इसमें invest कीजिए। ये थी हमारी राय जो yes bank को लेके आई थी, yes bank को जैसी बड़ी खबरें आई थी जो मार्केट में चल रही हैं, और ये थी कुछ बड़ी खबरें। खैर, अगर आपको ये video अच्छा लगा तो प्लीज़ इसे लाइक करना और आप अपने विचार हमें yes bank को लेके कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं ताकि हम आपसे जान सकें कि आपको क्या लगता है, क्या yes bank आगे बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा। यस और नो करके जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताइए और मिलते हैं अगले video में कुछ इसी बेस्ट परफॉर्मिंग video की तरह। शुक्रिया।